हे गाइस, सभी दोस्तों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आप सभी का आपके चैनल Jobs4U में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल ने अभी Pre B.Ed और D.El.Ed के लिए रिक्वायरमेंट की है, है ना। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं और बीएससी सॉरी अगर आप बीएड और D.El.Ed करना चाहते हैं तो उसमें आप कैसे आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन, इसके बारे में बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। और अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो अगर वीडियो आपको पसंद आएगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने करते हैं बिना किसी देरी के, ठीक है। सबसे पहले आप आएंगे गूगल में, है ना, सर्च करेंगे वहाँ पर cg vyapam, ठीक है। तो आपको ये ऐसा होम पेज दिखाई देगा। सिंपली आपको ये वाले यही यही वाले वेबसाइट में विजिट करना होगा, आप ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सिंपली यहाँ पे आपको आना होगा, ठीक है, ये वाले में नोटिस बोर्ड वाले सेक्शन में। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ऑनलाइन एप्लीकेशंस, ठीक है। तो सिंपली आपको इसको क्लिक करके आगे बढ़ना है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे आएंगे तो आप देख सकते हैं कि वेरियस यहाँ पे जो अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन या फिर जिनमें फॉर्म सबमिट हो रहा है वो सारी चीज़ यहाँ पे आपके सामने आ जाएंगी। तो ठीक है, आ, तो सिंपली आपको यहाँ पे आना होगा। ये देख सकते हैं आप Pre B.Ed and Pre D.El.Ed प्रवेश परीक्षा 2020। चलिए आपको लिए जूम इन कर देता हूँ मैं, ठीक है। तो सिंपली आपको ये वाले लिंक पे क्लिक करके आपको आगे बढ़ना है। तो चलिए सिंपली इसको क्लिक करते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। अगर आप इसके पीडीएफ वगैरह डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे आप एक एक करके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और जो व्यापम के परीक्षा निर्देश है अगर उसको पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ से, और सिलेबस अगर डाउनलोड करना है तो सिंपली यहाँ पे अलग अलग दे दिया है बीएड और D.El.Ed का, तो सिंपली आपको इस, है ना, क्लिक करके डाउनलोड कर लेना होगा। और यहाँ पर अगर, है ना, मोर इंस्ट्रक्शन अगर आपको चाहिए, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, तो यहाँ पे आप इसको फॉलो करके आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको इसको फिलअप कैसे करना है, अगर इसका आपको सैंपल देखना है तो सिंपली यहाँ पे आपको सैंपल एप्लीकेशन में दिया है। और बैंक का इंस्ट्रक्शन वगैरह आपको चेक करना है तो बैंक अगर आप पेमेंट करेंगे तो आपको कैसे करना है, अगर उसमें दिक्कत आती है तो सिंपली यहाँ पे कर सकते हैं। तो चलिए, अगर आपने इसमें पहले से अप्लाई कर लिया है, अगर आपको और कोई भी दिक्कत होती है अगर पेमेंट से रिलेटेड या फिर अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना होगा तो सिंपली यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन दिया हुआ है, तो सिंपली आप इसमें क्लिक करेंगे, ठीक है। तो चलिए बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं। तो सिंपली यहाँ पर आपको अप्लाई करने के लिए यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में आ जाना होगा। सिंपली इसको क्लिक करेंगे आप। ना यहाँ पे आप क्लिक करके जैसे आप एंटर करेंगे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। चलिए आपको एक बार दिखा देता हूँ मैं। सिंपली यहाँ पे आपको दिख, दिखाई दे देगा छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे उसके बाद आपको एक बार आपको इंटरफेस दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद जो जो पूछेगा मैं आपको बताते चलता हूँ, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे है ना, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना होगा, ठीक है। Are you डोमिकल है ना, डोमिकल अब छत्तीसगढ़, तो सिंपली आप यहाँ पे यस क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको पूछा जाएगा कि आप कौन से एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, कि आप Pre B.Ed या फिर D.El.Ed या फिर दोनों के लिए, ठीक है। तो सिंपली आपको जो अच्छा लगे आप आ, मतलब जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं सिंपली इसको फिलअप कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे बीएड का अप्लाई करने वाला हूँ, तो सिंपली यहाँ पे Pre B.Ed में क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके पास ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पे आपको फ़ोटो सेलेक्ट करनी होगी। यहाँ पे आप फ़ोटो की लेंथ और साइज़ दे सकते हैं, चालीस के बी से यहाँ पे आपको सिक्सटी के बी के बीच में यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करनी होगी, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पे आपको अपना जो सिग्नेचर है वो वाली फ़ोटो अपलोड करनी होगी, ठीक है। और यहाँ पे सबसे पहले कैंडिडेट का नाम आएगा, वो भी टेंथ मतलब आपकी जो दसवीं की मार्कशीट में होगी आपको उसी के आधार पे भरना होगा। यहाँ पे आपके पिताजी का नाम, आपके माताजी का नाम, यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद जेंडर, उसके बाद आपकी जो कास्ट कैटेगरी है वो, उसके बाद आपका जो सेलेक्ट क्लास वगैरह हो गया, ठीक है। इसके बाद आपको अगर आप इसमें फिजिकल हैंडीकैपेड है, पीडब्ल्यूडी है, तो सिंपली आपको यहाँ पे वो सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। जैसे आप इतना सब चीज़ फिलअप करेंगे फिर आपके कैटेगरी कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पे आपका पेमेंट शो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सिंपली आपको अपना एड्रेस वगैरह फिलअप कर देना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एग्ज़ाम सेंटर सेलेक्ट कर देना होगा। देखिए दोस्तों, अगर आप इस इस वीडियो को अभी देख रहे हैं तो एक चीज़ और बता दूँ कि मैंने इससे पहले एक और Pre B.Ed और D.El.Ed से रिलेटेड एक वीडियो बना दी है। अगर आप उस अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कीजिएगा, वहाँ पे वीडियो का लिंक मिल जाएगा और ऊपर में आई बटन आ रहा होगा, वहाँ पे भी सिंपली आप क्लिक करेंगे तो वो वाली वीडियो आपको मिल जाएगी, तो वहाँ पे ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर में देखिए छत्तीसगढ़ में टोटल अट्ठाईस डिस्ट्रिक्ट हैं, तो वहाँ पे पूरे डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको एग्ज़ाम सेंटर मिल जाएगा, तो दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं, आपको अदर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। आप जिस ज़िले में आपको उसी ज़िले में आपका एग्ज़ाम सेंटर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको I agree का बटन दिखाई दे रहा होगा, इसको चेकअप चेकआउट कर देना होगा से, ठीक है। उसके बाद ये वाला कैप्चा यहाँ पे फिल करके आपको आगे बढ़ जाना है। तो चलिए यहाँ पे मैं वीडियो को पॉज कर लेता हूँ और और सारी डिटेल यहाँ पे फटाफट यहाँ पे अब फिल कर लेता हूँ, ठीक है। नाउ गाइस यहाँ पे मैंने जितनी भी information मांगी थी मैंने वो सारी चीज़ें यहाँ पे फिलअप कर ली है, तो ठीक है। सिंपली यहाँ पे आप भी ऐसे ही फिलअप कर लेंगे और अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई तुरंत ही कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे सिंपली यहाँ पे देखिए मैंने ये सारी चीज़ यहाँ पे टिकअप मार्क वगैरह कर दिया, यहाँ पे मैंने अपना कैप्चा भी फिलअप कर दिया है। तो सिंपली यहाँ पे आपको फिर ये सबमिट वाले बटन पर क्लिक करके आपको आगे बढ़ना है। तो चलिए यहाँ पर सबमिट कर देते हैं।
ठीक है, जैसे आप यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको एक notification आ जाता है सिंपली, जिस पे लिखा होता है कि कृपया ध्यान दें कि एक बार उपलब्ध कराई गई जानकारी में संशोधित नहीं की जा सकती, आपको उसके लिए फिर से आवेदन करना होगा। क्या आप आगे बढ़ना चाहते हैं? तो सिंपली यहाँ पे आपको ओके पर क्लिक करना होगा। और एक चीज़ बता दूँ, अगर आप इसमें आप आ, कोई गलती होती है तो गलती हो, होने पर है ना, आपको यहाँ पर अगर आप इसमें मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो सिंपली आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पर जाना होगा, ट्रैक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करके, ठीक है। तो वहाँ पे आप जाएंगे, उसके बाद अगर आप इसमें कोई भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बीस रुपये एक्स्ट्रा चार्जेस देनी होंगी, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे सिंपली ओके पे क्लिक करते हैं। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों ओके पर यहाँ पे है ना क्लिक करेंगे जैसे ही हम, तो हमारे सामने ऐसा इंटरफेस आता है, आपके सामने भी आएगा अगर आप इसमें अप्लाई करेंगे तो, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा भुगतान अनुभाग में जाने के पहले नीचे अपनी प्रविष्टियों की पुष्टि कर ले, फिर फॉर्म के, के लिए यहाँ पे क्लिक करें, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे आपको अपना एक बार चेक कर लेना होगा नाम वगैरह सारी चीज़ें, ठीक है। यहाँ पे आप हर एक चीज़ वगैरह चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना नेम है ना, तो चलिए मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। तो चलिए ठीक है, सिंपली आपको ऐसे ही चेक कर लेना होगा। उसके बाद आपको नीचे में आ जाना होगा, ठीक है। अगर आप इसमें कोई भी सुधार करना चाहते हैं अभी तो सिंपली आपको यहाँ पे गो बैक या फिर वापस यहाँ पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आप फिर से अपना अगर कोई आपने गलती की होगी तो आप उसको सुधार सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा पे का ऑप्शन, ठीक है, ये वाले पे। तो सिंपली हमें पे पर क्लिक कर देता हूँ, फिर आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है, पेमेंट करने के लिए। गाइस जैसे आप थोड़ी देर रीलोड होने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो भी है, यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेटर रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह ना, यहाँ पे सारी डिटेल यहाँ पे आपकी शो हो जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और रजिस्ट्रेशन आईडी और यहाँ पे आपका जो अमाउंट है वो यहाँ पे आपकी कैटेगरी के हिसाब से आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप सिंपली इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके इसके बाद है ना, यहाँ पे सिंपली आपको आ, पूछा जाता है कि आप कौन सा मेथड से, ठीक है। यहाँ पे आपका अमाउंट लिखा रहेगा, उसके बाद पेमेंट गेटवे वन, उसके बाद पेमेंट गेटवे टू, ठीक है। सिंपली यहाँ पे ऐसा रहेगा। उसके बाद आप नीचे में और अगर कुछ चीज़ें पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो सिंपली आपको पेमेंट गेटवे वन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको सिंपली प्रोसेस टू पे पे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, जीएसटी वगैरह यहाँ पे इंक्लूडेड हो गए, टोटल कितना अमाउंट कट रहा है, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे आपको सेलेक्ट करने के बाद प्रोसेस टू पे पे क्लिक करना होगा।
Now guys जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे अगर आप डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐसा आ गए। अगर आप नेट बैंकिंग के क्लिक नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं तो सिंपली आपको नेट बैंकिंग को सेलेक्ट कर लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करना चाहता हूँ अपना, तो ठीक है, तो यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। जैसे डेबिट कार्ड को सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे फिर आपको सेलेक्ट डेबिट कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। आप इसमें किस में करना चाहते हैं, वीज़ा में करना चाहते हैं, वीज़ा कार्ड के थ्रू, मास्टर कार्ड या फिर एस बी आई मैस्ट्रो के थ्रू या फिर अदर बैंक मैस्ट्रो या फिर आप रुपे, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे मैं रुपे के थ्रू पेमेंट करना चाहता हूँ, रुपे कार्ड के थ्रू, तो सिंपली यहाँ पे मैं रुपे को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। इसके बाद है ना यहाँ पे आपको सिंपली पे नाउ पे क्लिक करना है, ठीक है। वेल वेल इसके बाद आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है, जिसमें आपको सबसे पहले अगर आप डेबिट कार्ड से पेमेंट करेंगे, मैंने आपको जैसे मैंने डेबिट कार्ड सेलेक्ट किया है तो सबसे पहले आपको आपका कार्ड नंबर, उसके बाद आपको उसकी एक्सपायरी डेट और मंथ, उसके बाद जो जो एटीएम कार्ड का सीवीवी नंबर होता है उसको यहाँ पे इंटर करना होगा। उसके बाद सिंपली यहाँ पे पे नाउ पे मतलब पे वाले ऑप्शन को क्लिक करके आगे बढ़ना होगा, ठीक है। तो चलिए ठीक है, उसके बाद जैसे आप उसको पे पे क्लिक करेंगे, ठीक है, आप, आपको ऐसा इंटरफेस देखने को पूछ, आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले ऊपर में आपका मोबाइल नंबर रह जाएगा, उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर सिंपली आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है और सबमिट पे क्लिक करके आपको आगे बढ़ना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके मोबाइल में एक ओटीपी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे ओ टी पी यहाँ पे फिल कर देना है और आगे बढ़ना है, ठीक है। अगर आपके में ओ टी पी नहीं आता है पहले ही में तो आपको यहाँ पे एक रिसेंट का ऑप्शन दिखता है, तो सिंपली आप रिसेंट ओ टी पी के पे क्लिक करके ओ टी पी को दोबारा पा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप आपका फॉर्म सबमिट होता है, ठीक है, पेमेंट हो जाता है, उसके बाद आपको यहाँ पे सक्सेसफुली का एक मैसेज ऊपर में दिखाई देगा। रजिस्ट्रेशन स्टेटस में आप देख सकते हैं your payment has been received successfully, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अगर आपका ट्रांजैक्शन डिटेल वगैरह देखना है तो फिर आप नीचे में आपको मैंने बताया था कि आपको कैसे उसको आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ और बता दूँ, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाता है, उसके अलावा जो आपका पासवर्ड होता है ना, वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में या फिर ईमेल में आपको सेंड कर दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी सारी डिटेल आ जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। नाउ यहाँ पे आपकी सारी डिटेल, यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, उसके बाद आपका एग्जाम सेंटर, पेमेंट डिटेल, यहाँ पे सारी चीज़ शो हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे में जैसे ही आप आएंगे आपके आपका साइन रहेगा, उसके अलावा यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन रहता है, तो सिंपली आपको ये प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, फिर आपका प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.